इंडिया एलाइन्स को बढ़त मिल लई है और यहां तक की जो देश के प्रधान मंत्री थे और आगे भी प्रधान मंत्री के कंडिडेट थे जिस तरह से वो पीछे हुए है कहीं न कहीं देश की जनता ने वरार्सी संजदी छेत की जनता ने भी सच्चाई की जीत की और अग् के आगे आप देखते जाएए क्या होता है और सभी जगह से अच्छे रुजान आ रहे हैं मत्वदेश वो च्छतिस गड़ हो जबकि एग्जिक्ट पोल में कई जगह केरल में तमिल नाडू में यहां सब जगह जो है पीछे बताया था जीरो कर दिया था कई राज्यों में यूपी में बहुत कम बताया था यूपी में इंडिया लाइन्स किसी के ज़्यादा हो गई है तो कई राज्यों में बहुत अच्छा आपका चाहरा राजस्थान हो मत्वदेश में भी सभी जगह से अच्छे रुजान आ रहे है तो अभी तो पहला दूसरा चरण हुआ है पूरा जब रुजान आएगा पूरा इतरह से जब मतगर्ना हो जाएगी मतगर्ना उपरांत इंडिया एलाइन्स की पूरी बहुमत में सरकार बनेगी शुरुगाती रुजाओं से ऐसा समझ में आ रहा है देखे ईबियम और बैटरी पे जो संका थी आज की ही काउंटिंग में लगभग सीधी संस्दी छेत के काउंटिंग में 50% से ज्यादा बैटरी 99% डिचार्ज मिली है और आपती दर्ज कराया है प्रत्यासियों ने जो काउंटिंग एजेंट है रिसीविंग भी ले लिया है पर हम समझते हैं कहीं न कहीं कुछ बैटरी या 60% 40% डिचार्ज है और कुछ बैटरी सिर्फ 1% डिचार्ज है 99% डिचार्ज मिली है तो कहीं न कहीं कुछ न कुछ तो कमी है और इस पे जो इंजीनियर से या जो भी निर्वाचन नायोग है इनको संग्यान लेना चाहिए क् पहले भी इसे काफि प्रस्णची पिछले चुनाव में भी लगा है निस्पक्षु चुनाव हो हार जीत यह अमारे लोकतंत्र का एक पहलु है पर चुनाव निस्पक्ष हो यह महत्मूर और इसके लिए हमारा जो निर्वाचा नायोग है यह उसके लिए पूरी तरह से जिम् कि वो निस्पक शुनाव कराएं और इस तरह कि जहां भी आसंका किसी भी राजनितिक दल को होती है तो वहां उनको संग्यान में लेना चाहिए और उसकी सुधार की दिशा में काम करना चाहिए